नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में एक बार फिर से एनडीए के दो दलों के बीच जंग छिड़ गई है। जदयू और भाजपा के अलावा ये दोनों दल हो भी कौन सकते हैं। जिस तरीके से वाक युद्ध लगातार चल रहा था, कई मुद्दों पर आपस में तकरार थी, अब एक नया मुद्दा Bihar की राजनीति में तैरने लगा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी सामान्य नागरिक कानून के लिए भाजपा कई जमाने से लगातार प्रयास कर रही थी। सरकार बनने के बाद नरेंद्र मोदी की दोबारा ये तय कर लिया था भाजपा ने, कई बार संसद में चर्चा भी हुई है इस मामले पर कि Bihar में और इस देश में कानून एक बराबर सबके लिए लागू होगा। हालांकि एक बराबर कानून लागू करने से इस देश में एक बड़े वर्ग को नाराजगी भी है। वोट बैंक की राजनीति बोलिए या फिर अल्पसंख्यकों के साथ खड़े रहना, Bihar में जदयू ने भी स्पष्ट कर दिया है कि वो भाजपा के किसी भी कानून को Bihar में लागू नहीं होने देगी, जनसंख्या नियंत्रण हो या फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड। हालांकि इन दोनों कानूनों के लिए भाजपा काफ़ी प्रतिबद्ध है। Bihar में सरकार बनने के बाद ये चर्चाएं हुई थी कि अब Bihar में चूंकि भाजपा के पास सबसे ज़्यादा विधायक हैं, सबसे बड़ी पार्टी भाजपा बन चुकी है, उसके आधार पर ही सारे नियम और कानून बनेंगे। शराबबंदी कानून को पलटने को लेकर भी नीतीश कुमार पर भाजपा ने कितना दबाव बनाया था आपको याद होगा। नीतीश कुमार के राजनीतिक एजेंडों की हाईजैकिंग हो या फिर नीतीश कुमार के नेताओं द्वारा किए गए कार्यक्रमों के समानांतर कार्यक्रम करना, भाजपा Bihar में अपनी ताकत को बढ़ाने को लेकर काफ़ी प्रतिबद्ध है। और ऐसे में जब यूनिफॉर्म सिविल कोड की चर्चा शुरू हो गई है, Bihar में जदयू ने बिना समय गंवाए इस पूरी चर्चा को अपनी तरफ मोड़ लिया है। उपेंद्र कुशवाहा के बयान को आपने सुना होगा, जिसमें उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि नीतीश कुमार के Bihar में मुख्यमंत्री रहते हुए कोई भी ऐसा कानून Bihar में लागू नहीं हो सकता है। बात स्पष्ट है, या तो नीतीश कुमार को कुर्सी से हटना होगा या फिर भाजपा को इस कानून को लाने से और ऐसी स्थिति को बनाने से परहेज करना होगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम ध्यान दें तो भाजपा सीधे तौर पर इन कानूनों को लेकर प्रतिबद्धता दिखा रही है। जहां एक तरफ जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर गिरिराज सिंह काफी मुखर होकर नीतीश कुमार की बात को काटते हुए अपनी बात रख चुके हैं, वहीं भाजपा यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर अमित शाह की तरफ से बयान दिलवा चुकी है। अब अमित शाह का दौरा भी हुआ है, इससे भी ये खबरें सामने आ रही हैं कि Bihar में भाजपा सवर्णों को अपने पाले में रखने के लिए, हिंदू पोलराइजेशन के लिए नई नई तरकीबें लाती रहेगी। इसी तर्कस में से एक और तीर निकला है, यूनिफॉर्म सिविल कोड। अब जहां एक तरफ उपेंद्र कुशवाहा ने इस पूरे मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दे दी है और स्पष्ट कर दिया है कि ऐसा कोई कानून Bihar में लागू नहीं होने देंगे, वहीं भाजपा की तरफ से मोर्चा संभाला है संजय टाइगर ने। संजय टाइगर ने साफ तौर पर कह दिया है कि Bihar में और इस देश में ये कानून लागू होगा।
बात अगर जदयू और भाजपा के बीच की है तो बीच का रास्ता निकाला जाएगा, चूंकि हम दोनों गठबंधन में हैं। नीतीश कुमार की रजामंदी भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन चूंकि ये कानून पूरे देश में लागू होगा, इसलिए नीतीश कुमार और जो Bihar में एनडीए के घटक दल हैं उन्हें भी इस कानून को लेकर अपनी राय बदलनी चाहिए। एक और बात लगातार Bihar की राजनीति में तैर रही है कि नीतीश कुमार की तरफ से मोर्चा संभालते हुए उपेंद्र कुशवाहा भले ही ये दबाव बना रहे हैं भाजपा पर, लेकिन भाजपा उपेंद्र कुशवाहा को बहुत सीरियस नहीं ले रही है। भाजपा का मानना है कि जब वक्त आएगा तो नीतीश कुमार जैसा कि ट्रिपल तलाक कानून को लेकर मान गए थे वैसे ही मान जाएंगे। वैसे भी सीएबी और एनआरसी को लेकर आपको याद होगा कैसे नीतीश कुमार ने अपनी राय स्पष्ट कर दी थी, भाजपा की राय से अपनी राय शुमारी रखी थी। अब ये भी बातें कही जा रही हैं कि नीतीश कुमार मान जाएंगे। नीतीश कुमार के आसपास के नेताओं को अगर ये लगता है कि वो भाजपा पर दबाव बनाएंगे तो भाजपा पीछे हटने वाली नहीं है। भाजपा अब पहली वाली भाजपा नहीं है, उसके विधायकों की संख्या से ही नीतीश कुमार फिलहाल मुख्यमंत्री बने हुए हैं और ये बात भाजपा नीतीश कुमार को एहसास करा कर रहेगी। अब देखना होगा, समय बहुत नज़दीक है, नीतीश कुमार किस तरीके से भाजपा की इस नए लाए हुए कानून को रोकने की कोशिश करते हैं या फिर वक्त और परिस्थितियों को देखते हुए जैसा कि सीएबी और ट्रिपल तलाक में किया था, भाजपा के इस कानून का समर्थन कर देते हैं। जो भी हो, उपेंद्र कुशवाहा की बात और उनका दावा कहीं ना कहीं हल्का होता फिलहाल नजर आ रहा है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।